Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे NCERT class eight Hindi Vasant chapter two lakh की चूड़ियाँ का क्वेश्चन आंसर्स। तो इसका चैप्टर मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया है, तो आज हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो ये देखिए, आप पहले इसका कठिन शब्द जो है वो जान लीजिए। तो कठिन शब्दों के अर्थ देख लेते हैं। तो देखिए क्या है, चाव। चाव मीन्स चाह या रुचि, तीव्र इच्छा। सलाख मीन्स सलाई या धातु की छड़। मुंगड़ी मीन्स गोल मुठियादार लकड़ी जो ठोकने पीटने के काम आती है। अब है पैतृक। पैतृक मीन्स पूर्वजों का या पिता से प्राप्त या पुश्तैनी। खपत मीन्स माल की बिक्री। वस्तु विनिमय मीन्स पैसों से ना खरीद कर एक विनिमय वस्तु के बदले दूसरी वस्तु लेना। अब है कसर। कसर मीन्स घाटा पूरा करना या कमी। नाजुक मीन्स कोमल। पगड़ी। पगड़ी मीन्स सिर पर लपेट कर बांधा जाने वाला लंबा कपड़ा या पाग। अब है मरहम पट्टी मीन्स जख्म का इलाज या घाव पर दवा लगाकर पट्टी बांधना। अब है मचिया। मचिया मीन्स बैठने के उपयोग में आने वाली सुतली आदि से बनी कोई चीज़। मुखातिब मीन्स देखकर बात करना। डलिया मीन्स बांस का बना एक छोटा पात्र। अब फबना। फबना मीन्स सजना या शोभा देना। अब देखिए आपका पहला प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा ना कहकर बदलू काका क्यों कहता था। तो उत्तर लिखेंगे कि बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से इसलिए जाता था क्योंकि लेखक के मामा के गांव में लाख की चूड़ियां बनाने वाला कारीगर बदलू रहता था। लेखक को बदलू काका से अत्यधिक लगाव था क्योंकि वह लेखक को लाख की ढेर सारी रंग बिरंगी गोलियां देता था जो उसे बहुत अच्छी लगती थी। वैसे तो लेखक के मामा के गांव का होने के कारण उसे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, पर लेखक उसे बदलू मामा ना कहकर बदलू काका कहता था क्योंकि गांव के सभी बच्चे उसे यही कहा करते थे। अब है दूसरा प्रश्न कि वस्तु विनिमय क्या है, विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है। तो उत्तर लिखेंगे कि वस्तु विनिमय वह पद्धति है जिसमें एक वस्तु देकर दूसरी वस्तु ली जाती है। पुराने समय में वस्तु के लिए पैसे नहीं लिए जाते थे, बल्कि वस्तु के बदले वस्तु ली दी जाती थी। किंतु अब मुद्रा के चलन के कारण वर्तमान परिवेश में वस्तु का लेन देन मुद्रा के द्वारा होता है। अब विनिमय की प्रचलित पद्धति पैसा है। अब है तीसरा प्रश्न कि मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं, इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा की ओर संकेत किया है? तो उत्तर लिखेंगे कि इस पंक्ति में लेखक ने कारीगरों की व्यथा की ओर संकेत किया है कि मशीनों के आगमन के साथ कारीगरों के हाथ से काम धंधा छिन गया है, मानो उनके हाथ ही कट गए हों। उन कारीगरों का रोजगार इन पैतृक काम धंधों से ही चलता था। उसके अलावा उन्होंने कभी कुछ नहीं सीखा था। वह पीढ़ी दर पीढ़ी अपनी इस कला को बढ़ाते चले आ रहे हैं और साथ में रोजी रोटी भी चला रहे हैं। परंतु मशीनी युग ने उनकी रोजी रोटी पर वार किया है। मशीनों ने लोगों को बेरोजगार बना दिया है और वे भूखे मरने की कगार पर आ गए हैं। मशीनों के प्रयोग से बदलू जैसे कुशल कुशल कारीगरों के हाथ से काम छिन गया है। वे या तो बेरोजगार हो गए हैं या फिर अन्य कोई व्यवसाय अपनाने को विवश हैं। अब है चौथा प्रश्न कि बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिपी ना रह सकी? तो उत्तर लिखेंगे कि बदलू लाख की चूड़ियाँ बेचा करता था, परंतु जैसे जैसे कांच की चूड़ियों का प्रचलन बढ़ता गया उसका व्यवसाय ठप पड़ने लगा। अपने व्यवसाय की यह दुर्दशा बदलू को मन ही मन कचोटती थी। बदलू के मन में इस बात की व्यथा थी कि मशीनी युग के प्रभाव स्वरूप उस जैसे अनेक कारीगरों को बेरोजगारी और उपेक्षा का शिकार होना पड़ा है। अब लोग कारीगरी की कद्र ना करके दिखावटी चमक पर अधिक ध्यान देते हैं। यह व्यथा लेखक से छिपी ना रह सकी। अब है पांचवा प्रश्न कि मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया? तो उत्तर लिखेंगे कि मशीनी युग से बदलू के जीवन में यह बदलाव आया कि बदलू का व्यवसाय बंद हो गया, वह बेरोजगार हो गया। काम ना करने से उसका शरीर भी ढल गया, उसके हाथों माथे पर नसें उभर आई। अब वह बीमार और चिंतित रहने लगा। अब है छठा प्रश्न कि लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत के किन किन राज्यों में होता है? लाख से चूड़ियों के अतिरिक्त क्या क्या चीज़ें बनती है, ज्ञात कीजिए। तो उत्तर लिखेंगे कि लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत के राजस्थान, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश आदि राज्यों में होता है। लाख से चूड़ियाँ, मूर्तियाँ, गोलियाँ तथा सजावट की वस्तुओं का निर्माण होता है। अब है सातवां प्रश्न कि गांव की बोली में कई शब्दों के उच्चारण बदल जाते हैं। कहानी में बदलू वक्त समय को बखत, उम्र वय वायु वय आयु को उम्र कहता है। इस तरह के अन्य शब्दों को खोजिए जिनके रूप में परिवर्तन हुआ हो, अर्थ में नहीं।
तो देखिए आप जैसे है, आप इंसान है तो इंसान को मनुष्य बोलते हैं, रंज दुख, गम को मायूसी, ज़िंदगी को जीवन, औलाद को संतान। तो इस तरह से बहुत सारे शब्द में परिवर्तन हुआ है, लेकिन उसके अर्थ में नहीं हुआ है। तो ये था आपका प्रश्न उत्तर। तो आपका ये चैप्टर का प्रश्न उत्तर कंप्लीट हो चुका है। अब आप इसे अच्छे से याद कीजिए और आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और अगर अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की भी कोशिश कीजिए ताकि दूसरे बच्चों को भी इससे लाभ हो सके। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.